हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं अनुज कुमार सिंह। आज की वीडियो आपके लिए है और ये है बीकॉम सेमेस्टर थ्री ऑनर्स के बच्चों के लिए इनकम टैक्स से रिलेटेड। मैं इसलिए पहले वीडियो में बता देता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे लगभग लगभग बीकॉम के मैक्सिमम बच्चे जो हैं वो चैनल पे रहते हैं, तो वो कंफ्यूज ना हो, वो अपना टाइम ख़राब ना करें, आपका एक एक मिनट कीमती है। तो सर यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं, ये जो है वो है इनकम टैक्स का। काफ़ी सारे बच्चों का आ रहा था क्वेरी के सर हमारे लिए भी कुछ स्ट्रेटेजी बताओ और हमें कैसे पढ़ना चाहिए, हमें समझ में नहीं आ रहा, सिलेबस तो बहुत सारा लग रहा है, कैसे कैसे करा जाए। तो बेसिकली अगर मैं बताऊं तो आपके यूनिट को पांच यूनिट में डिवाइड कर दिया गया है दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से। मैं इस यूनिट को नहीं मानता सर, मैंने अगर चैप्टर कर लिया तो यूनिट अपने आप हो जाने हैं। पांच यूनिट में डिवाइड कर दिया गया है सर। कुछ मैं कंटेंट की बात कर लेता हूं। पहले यूनिट की बात करूं तो पहले यूनिट में बेसिकली आपको लिखा हुआ बहुत सारा है, चैप्टर तीन ही है, एक बेसिक है सर, और सर एक है हमारा रेजिडेंशियल स्टेटस, और सर एक है एग्जेम्प्टेड इनकम। मैं हर बच्चों को बोलूंगा आप ये और ये चैप्टर करें, ये बाद में करें, क्योंकि जब बाकी चैप्टर करेंगे तो ऑटोमेटिकली एग्जेम्प्टेड इनकम हो जाता है। और पांच दिन के अंदर इसको खत्म करें और आपके इम्तिहान में, आपके एग्जाम में ये दस मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। आपके पेपर में, आपके एग्जाम में ये टेन मार्क्स का इसमें से क्वेश्चन निकल के आता है। Sir unit number two, unit number two के अंदर रखा गया है इनकम फ्रॉम सैलरी और हाउस प्रॉपर्टी। यूट्यूब पे बहुत सारे बच्चों की मेरे से शिकायत है कि सर आप कितना सैलरी कराओगे, बत्तीस क्लासेस तो डाल चुके हो और कितना डालोगे। तो मैं उन बच्चों को एक ही बात बोलना चाहूंगा, मैं ये नहीं चाहता कि जो भी चैप्टर मैं कराऊं वो मैं पूरा कराऊं, कुछ चीजें छूट ना जाए, मैं सब चीज करा रहा हूं। मैं कभी भी डिफ्रेंशिएट नहीं करता यूट्यूब के स्टूडेंट में या जो मेरे पास ऑफलाइन बच्चे पढ़ते हैं, कभी डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि थोड़ा सा देंगे और थोड़ा सा देने के बाद फिर उससे हम बोल देंगे कि भैया ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, नहीं मिलेगा। मैं सारा पार्ट सीक्वेंस से डालने की कोशिश करता हूं आप लोगों के लिए। क्लासेस इतनी सारी है क्योंकि वीडियो को कन्वर्ट भी करना पड़ता है, कन्वर्ट करके फिर डालना पड़ता है, डायरेक्टली हम यूट्यूब पर डाल नहीं सकते। तो उस सिचुएशन में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन मैं देखो संडे हो मंडे हो रात को बारह बजे एक बजे मैं आप लोगों के लिए वीडियो मैं डाल रहा हूं डेली बेसिस पे, कभी भी शायद मिसिंग नहीं हो रही, मैं डेली बेसिस पे क्लासेस डाल रहा हूं। लेकिन मैंने देखा है कि बच्चे स्टार्टिंग में जब सैलरी स्टार्ट हुआ था तो बहुत बच्चे जैसे कि क्लास के अंदर जब स्टार्टिंग में स्टार्ट होता है तो बहुत बच्चे जोश में होते हैं, आज तो नया चैप्टर इसको खत्म करके मानेंगे। जैसे जैसे चैप्टर बढ़ता गया तो बच्चों का क्या हो गया कि एक तरीके से डीमोटिव हो रहा है, यार कितना बड़ा चैप्टर है, क्या क्या पढ़ेंगे सर, पढ़ना पड़ेगा। बड़ी साधारण सी बात बोलूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर वही बच्चा पास होगा जो पढ़ेगा।
जो नहीं पढ़ेगा उसे पास नहीं होने दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो पढ़ना स्टार्ट करिए, आपके पास पचास दिन है, पचास दिन में पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो जो बच्चे स्टार्टिंग से सैलरी ले रहे हैं और हाउस प्रॉपर्टी, हाँ मैं ये बोलूंगा कि मेरे पास ऑफलाइन में या जो बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं उनका मैं ये यूनिट खत्म करा चुका हूं मैं। तो सर इसके लिए आपको मैक्सिमम दस से पंद्रह दिन का वक्त लेना है, टाइम ज्यादा नहीं। आप देखो ऑनर्स के बच्चे हो तो थोड़ा मेहनत ज्यादा करना पड़ेगा, तो इसके लिए मैं तो कहूंगा सर दस दिन में ही खत्म करो। लेकिन यूट्यूब पे कब होगा, यूट्यूब पे थोड़ा सा डिले चल रहा है, I agree, मैं उसके लिए बहुत, मुझे उस बात का दुख भी है कि भैया जल्दी से जल्दी अब आने वाले टाइम में मैं जो क्लासेस है डे के दो डलवाने की कोशिश करूंगा ताकि आप जल्दी जल्दी कवर कर पाएँ। और जो बच्चे मेरे से ऑफलाइन पढ़ रहे हैं या जो बच्चे मेरे पास एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हैं उनकी क्लासेस भी मैंने, उनका भी पीछे चल रहा था, उनको भी मैंने रेगुलर क्लास कर दिया दो दो घंटे की, ताकि मैं उनका दस दिन पहले एग्जाम से पहले सिलेबस खत्म करा दूं और दस दिन में सेट पेपर सॉल्व कराऊं, question paper answer sheet solve करवाऊं, ताकि एग्जाम में जाने के बाद उनका पूरा पेपर बहुत ही अच्छे से हो पाए। तो सर इसे दस से पंद्रह ले, लेना है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। इसके बाद computation of total income, different heads, दो, तो हेड वन और हेड टू है। एक पीजीबीपी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कैपिटल गेन है और income from other source. Sir इसके अंदर से आपके एग्जाम में जो सवाल आएगा ना वो पच्चीस नंबर का आएगा, पच्चीस नंबर का सैलरी क्वेश्चन फिक्स आता है और हाउस प्रॉपर्टी भी दस का आ जाता है, पच्चीस। और सर इसके अंदर से जो आपके एग्जाम में सवाल आएगा वो तीस नंबर के आसपास का आएगा। सर कितना टाइम लगना चाहिए? सर पीजीबीपी सबसे बड़ा चैप्टर होता है, मैं इसको लास्ट में कवर करता हूँ। सबसे बड़ा चैप्टर होता है, इसको जितना मर्जी कर लो, बहुत सारे सेक्शन है, उसे टाइम टेकिंग लगेगा, छोटे छोटे बड़े सारे सेक्शन हैं इसके अंदर। हाँ कैपिटल गेन मैंने ऑफलाइन वाले बच्चों को करा दिया है, अब यूट्यूब पे भी डालना बहुत जल्दी चालू कर दूंगा। और अदर सोर्स भी हो चुका है। सर अदर सोर्स एक दिन का चैप्टर है, एक दिन का। कैपिटल गेन लेंदी है और ये भी लेंदी है थोड़ा। मैं पीजीबीपी को सैलरी से बड़ा मानता हूं, तो आप मान के चलो सैलरी इतने दिन में चल रहा है तो पीजीबीपी में कितना टाइम लगेगा। लेकिन हाँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं कहीं और पढ़ रहे हैं, मुझसे नहीं पढ़ रहे, तो मैं ऐसा थोड़ी है मेरे से नहीं पढ़ रहे तो मैं नहीं बताऊंगा तुम्हें। पढ़ रहे हैं वो जिनका सिलेबस ये हो चुका है चैप्टर, जिन्होंने कर लिया है, सर इसके अंदर आप पंद्रह दिन लीजिए और खत्म करिए। तो देखिए पाँच दस दिन आपका, पाँच दिन इसमें मुश्किल से आपको तीन दिन लेना है, तीन दस तेरह और पंद्रह, पंद्रह पच्चीस अट्ठाईस दिन में यहाँ तक पहुंच जाओगे। इसके बाद कंप्यूटेशन आपका टोटल लाइबिलिटी, टैक्स लाइबिलिटी, इसके अंदर individual person assessee total income और इसके अंदर सेटअप कैरी फॉरवर्ड है, ये सारे चैप्टर हैं, क्लबिंग ऑफ इनकम, इनकी बातें करी गई है। सर ये बड़े छोटे से चैप्टर हैं, इसमें मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। ये आपका तीन दिन में यूनिट खत्म हो जाएगा, जब मैं करवाऊंगा तो तीन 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 घंटे में ये खत्म हो जाता है। लगभग मुझे चार घंटे की क्लासेस देनी है और इसमें ये खत्म हो जाएगा हमारा।
इसके अंदर अदर सोर्स वगैरह या अदर सोर्स कह रहा हूँ, क्लबिंग ऑफ इनकम या सेटअप कैरी फॉरवर्ड और डिडक्शन। हाँ, एक चीज चैप्टर ये डिडक्शन मैंने करवा दिया है, तो डिडक्शन का चैप्टर ऑफलाइन वाले बच्चे आ, जो एप्लीकेशन पे लाइव है वो कर चुके हैं, तो वो भी वीडियो देखेंगे ये, तो वो टेंशन मत लेना। इसके बाद प्रिपरेशन रिटर्न, सर इसके अंदर एक चीज और है, ध्यान रखिए, मैंने यहाँ थोड़ा सा मैं सॉरी कहूँगा कि सर ये हो कि यहाँ पे थोड़ा सा मैंने एक चैप्टर जो है उसको सेपरेट नहीं किया। डिडक्शन तक के चैप्टर हो जाएंगे, बाकी जो computation of total income individual और फर्म, इसके अंदर टाइम टेकिंग रहेगा, ये आपके एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा और यहां से सवाल दस नंबर का बनेगा। तो सर इसको तीन दिन को काट के मैं इसको करना चाहूंगा सात दिन, सात दिन लग जाएंगे क्योंकि तीन तो वो थे, चार दिन इसमें लगेंगे। लेकिन हाँ ये बिलीव करिए कि अगर आपके ये फर्स्ट थ्री यूनिट होते हैं तो इस यूनिट में आपको ज्यादा टाइम नहीं लगना, बड़े आसानी से हो जाएगा। जो बच्चा पहले ये वाला यूनिट उठाएगा वो परेशान रहेगा हमेशा। सर इसके अंदर कितने चैप्टर है? इसके अंदर मैं चैप्टर भी लिख रहा हूं, इसके अंदर कितने चैप्टर है? तीन चैप्टर। इसके अंदर कितने चैप्टर है? दो चैप्टर। इसके अंदर कितने चैप्टर है? तीन चैप्टर। सर इसके अंदर कितने चैप्टर है? सर इसके अंदर चैप्टर है आपका आ, एक दो तीन चैप्टर है, तीन चार चैप्टर है। इसमें कितने चैप्टर है सर? चार। चार में से दो चैप्टर आपके बड़े हैं और बाकी के दो चैप्टर आपके बड़े छोटे छोटे से हैं। तो ये सिनेरियो है। सर इनकम टैक्स रिटर्न ये एक दिन का काम है, आपको ई फाइलिंग बतानी है और मैंने कहा है कि मैं बताऊंगा, तो उसके ऊपर काम चल रहा है, एक प्रेजेंटेशन तैयार करके आपको पूरा बता दूंगा। यहीं पे फाइल करना मैं पूरा बता दूंगा, एक से डेढ़ घंटे में सारा खत्म हो जाएगा। कॉलेज के अंदर आपके कंप्यूटर पे पेपर होगा, मैं मानता हूं, उसी के हिसाब से आपको प्रिपरेशन करना है। कॉलेज में भी कराया गया है और मैं भी कोशिश करूंगा कि पूरा कराऊं आपको। तो सर एग्जाम प्लानिंग की हम बात करें, सर पचास दिन बचे हैं, कैसे पढ़ना है? सबसे पहले यूनिट वन खत्म करिए, यूनिट टू खत्म करिए, यूनिट थ्री खत्म करिए, तब फोर पे आइएगा आप। आप हाँ ये जरूर कर सकते हैं कि यूनिट वन कर ले, यूनिट टू कर ले और थ्री के अंदर से थ्री के अंदर से कुछ चैप्टर कर ले। कौन कौन से सर? सेट ऑफ कर लें आप, क्लबिंग कर लें आप, डिडक्शन कर लें आप, ये चैप्टर कर लें। बाकी कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी तब तक आप नहीं कर सकते जब तक आपका ऊपर ना हो। सुप्रीम कोर्ट के लीडिंग केस है, तो देखो बड़े मजे की बात है, इसके अंदर तीन चैप्टर बड़े बड़े हैं, लेकिन वो इन सभी को मिला के बनाए गए हैं इसलिए बड़ा बन गया है। तो अगर आपके ये सारे चैप्टर क्लियर हो जाते हैं तो बाकी के तीन चैप्टर ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएंगे। रिटर्न फाइलिंग एक अलग चैप्टर है, इसके इनसे कोई लेना देना ऐसा नहीं है। तो ये था हमारा इनकम टैक्स ऑनर्स का। तो आप ऑनर्स के अंदर जो भी बच्चे हैं पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहिए। मैं यूट्यूब के ऊपर कब वीडियो डालूंगा कितना, मेरी कोशिश है कि एग्जाम से पहले आपकी पूरे का पूरा सिलेबस खत्म कराया जाए और लगा हुआ हूं मैं इसमें।
डेली बेसिस पे क्लासेस मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूँ तो ख़त्म हो जाएगा। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हम पेड बेसिस पे पढ़ना चाहते हैं, हमारा सिलेबस जल्दी ख़त्म करा दीजिए, आपका मुझे टेक्निक, आपका पढ़ाने का तरीका, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका समझ में आता है तो एप्लीकेशन पे आ सकते हैं। मैं नीचे कस्टमर केयर का नंबर दे दूंगा। कस्टमर केयर का मतलब है कि जो पर्सन आपको अटेंड करेंगे एक नॉमिनल प्राइस पे, बहुत नॉमिनल प्राइस पे आपको वो कोर्स करा दिया जाता है। तो आप उस पर कॉल करके अपनी प्राइसिंग वगैरह सारी जानकारी पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ बच्चे, जो बच्चे फाइनेंशियली डिफिकल्ट हैं वो बच्चे कांटेक्ट करिए, उनके लिए हम सबसे पहले हैं, वो उनको हम पूरा का पूरा कोर्स कराएंगे और बहुत जल्दी कराएंगे। चाहे वो सर एप्लीकेशन पे जाने का फ़ायदा क्या है, एप्लीकेशन पे बस एक लाइव क्लास होता है, कंटेंट में कभी मैं डिफ्रेंशिएट नहीं करता, मैं स्टार्टिंग से हर वीडियो में बोलता हूँ, सिर्फ एक लाइव क्लास है और कुछ टेस्ट होते हैं जो कि वहाँ पे लेता हूँ मैं बच्चों से, और उनके डाउट सॉल्विंग के लिए अलग से टाइम मिल जाता है, और कुछ भी फर्क नहीं है। कुछ बच्चा सोचे कि मैं एप्लीकेशन के सर के बोलने पे आ गया, कुछ तो है ही नहीं यार, यूट्यूब पे ही पढ़ लेते हैं, मैं पहले ही ये चीज़ क्लियर कर दूं। तो चलिए सर मिलते हैं इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो के साथ, क्योंकि मैंने ज़्यादा चैप्टर अभी नहीं कराया तो उसके हिसाब से मैंने प्लान को इतना एक्सप्लोर नहीं किया है। जैसे जैसे टाइम बीतेगा मैं आपको वो सारी चीज़ें बताता जाऊंगा। तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स को भी बताइए, कॉलेज में स्कूल में बताइए। पढ़ने के लिए टेन ईयर ले सकते हैं शिवदास का, प्रैक्टिस करने के लिए गिरीश आहूजा बुक है आपका, शिवदास का टेन ईयर ले सकते हैं। टेन ईयर में आपको कौन सा लेना है, शिवदास का मैंने बोला हुआ है। मार्केट में ऑनर्स वाले बच्चों को बताने की जरूरत नहीं है कि कौन सा टेन ईयर लेना है। टेन ईयर पे आप देखेंगे उसके अंदर जितने कंटेंट है, जितने एडिशन है वो मेरे द्वारा किया जाता है, मेरी फोटो भी वहाँ पे लगी हुई मिल जाएगी, सारे अपडेट्स पे मिल जाएंगे। तो मिलते हैं इसी प्रकार के किसी अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में, और थियोरेटिकल चैप्टर के नोट्स भी बनाने की कोशिश की जा रही है जो कि आपको मिल जाएगा। Thank you so much. पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत करिए, पास होना है और अच्छे नंबर से लाना है इनकम टैक्स में। इस हिसाब से पढ़ना है कि भैया पेपर का एक क्वेश्चन भी ना छूटे। पेपर करने में मजा तभी आता है जब और वाले क्वेश्चन हमें सारे आ रहे हो, मतलब पूरा क्वेश्चन पेपर आ रहा होता है, तब मजा आता है पेपर करने में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।